Hello everybody, I am Pankaj Seemar and you are watching Legal Bites. आज हम इस वीडियो में सेक्शन सेवन के बारे में देखेंगे कि सेक्शन सेवन किन किन चीज़ों को relevant करता है और सेक्शन एट के बारे में देखेंगे, जो सेक्शन एट का जो Motive है जनरली उसको हम कंपेयर करेंगे कॉज के साथ, उन दोनों का relation देखेंगे, उन दोनों का डिफरेंस देखेंगे। तो जो हमने पिछली वीडियो देखी थी उसमें सेक्शन सिक्स में क्या दिया हुआ था कि कहते हैं Res Gestae के बारे में बात की थी और उसमें ये भी बताया था कि जो Res Gestae के सर्टेन एस्पेक्ट है वो कहाँ पे डील किए हुए हैं, सेक्शन सेवन में एंड सेक्शन एट में। तो जो सेक्शन सेवन है उसमें जनरली सर्टेन एस्पेक्ट कहाँ पे डील किए हुए हैं, इफेक्ट में, स्टेट ऑफ थिंग में, अपॉर्चुनिटी में, ओकेजन में। तो Res Gestae होता क्या है, पार्ट ऑफ सेम ट्रांजेक्शन। तो सेम ट्रांजेक्शन कैसे, तो जो इफेक्ट है उसी ट्रांजेक्शन के अंदर कुछ इफेक्ट भी होगा उसी सेम ट्रांजेक्शन में। किसी को मर्डर करोगे तो वहाँ खून गिरा होगा, तो उसी ट्रांजेक्शन के अंदर स्टेट ऑफ थिंग क्या होगी, उसी कहते हैं ट्रांजेक्शन के अंदर अपॉर्चुनिटी क्या आती थी, उससे ओकेजन क्या डिराइव करी। तो ये सारी चीज़ें क्या है कि Res Gestae का पार्ट है। तो अब जनरली ये जो सेक्शन सेवन है वो पांच चीज़ों को relevant करता है। वो पांच चीज़ें कौन सी कौन सी है, facts which are occasion. तो पहली चीज़ ओकेजन के बारे में बात करता है, कॉज दूसरी, इफेक्ट तीसरी, इमीडिएट और अदरवाइज उसी टाइम जो ट्रांजेक्शन के टाइम में आगे पीछे अदरवाइज, ऑफ relevant फैक्ट और फैक्ट इन इशू। ये relevant fact and fact in issue मैंने आपको सेक्शन तीन के वीडियो में बताए हैं। और सेक्शन पाँच में क्या बोला है कि आप सिर्फ उन्हीं चीज़ों का Evidence दे सकते हो जो फैक्ट इन इशू है या relevant फैक्ट है। और which constitute the state of things, तो मतलब जो चौथी चीज़ है स्टेट ऑफ थिंग्स की बात कर रहे हैं, अंडर विच दे हैपेंड और which afforded an opportunity for their occurrence और ट्रांजेक्शन आर relevant. तो मतलब ये पांच चीज़ों की बात कर रहे हैं, जो पांचवी है अपॉर्चुनिटी। तो पहली बात करते हैं हम कॉज की। तो कॉज होता क्या है कि जनरली किस वजह से वो एक्ट हुई है, वाई क्या है उस एक्ट होने का। आ, तो ये क्या है कि आ, जो एक्ट है और पर्सन के बीच में कहते हैं आ, एक relation बताती है कोर्ट को, समझाने की कोशिश करती है भी कैसे कनेक्टेड है इस एक्ट से ये आदमी। फॉर एग्जांपल ए ने बी को मार दिया, पर उनके बीच में पहले झगड़ा हुआ था, तो जो क्वारल उनका जो हुआ था वो कॉज की तरह काम करता है और कनेक्ट किससे कर रहा है, इस झगड़े के साथ कनेक्ट कर रहा है। आ, कुछ लोग क्या कहते हैं Motive को और कहते हैं जो कॉज है, इस दोनों चीज़ों का ना एक इकट्ठा एक ही चीज़ समझते हैं, पर इन दोनों के बीच में है relation नो डाउट, पर थोड़ा सा डिफरेंस भी है इनके बीच में। आ, अब फॉर एग्जांपल इसी झगड़े वाली बात कर देते हैं। ए ने क्या करा, ए और बी के झगड़ा हुआ, क्वारल हुआ, तो उसको क्वारल क्या था, कॉज बन गया किस चीज़ का, मर्डर का। फिर क्या कहते हैं उसी क्वारल की वजह से जो कॉज था उसकी वजह से क्या हुआ, रिवेंज लेना हो गया, अभी ए को रिवेंज लेना बी से, क्योंकि उसने उसको थप्पड़ मारा था। अब यहाँ पे कहते हैं इस रिवेंज की वजह से क्या हुआ, Motive आया, तो इस Motive से क्या है कि Motive कनेक्टेड किससे हो गया, इससे मर्डर से, Motive की वजह से उसने मर्डर करा। तो मतलब क्या है कि ये तीनों आ, देखें तो रेलेवेंसी की बात हो रही है यहाँ पे। कॉज क्या है कि कहते हैं क्यों, और आ, जो मतलब और ये क्या है, Motive क्या है, पर्पस क्या था उसका।
तो ये दोनों साथ साथ भी चल सकते हैं, अलग अलग भी चल सकते हैं। कई बार क्या होता है कि Motive होता है, कोज नहीं होता। कई बार कहते हैं कोज होता है पर Motive नहीं होता। तो ज़रूरी नहीं है साथ साथ चले हमेशा ये। आ, पर ये जनरली जनरली क्या होता है कि आ, इसकी वजह से कोज की वजह से Motive आता है। अब जैसे एक एग्जांपल बताता हूँ मैं आपको। ए ने कहते हैं बी को मार दिया, क्यों? क्योंकि बी को है ना आ, पैसे मिलेंगे इंश्योरेंस से ए के मरने के। तो यहाँ पे क्या है कि Motive तो है उसका पर कोज नहीं है, कोई उनके बीच में एनिमिटी नहीं थी पहले। अब जैसे सिर्फ कोज हो Motive ना हो, इसका एग्जाम्पल। अब क्या हुआ कि इलेक्शन हुआ, इलेक्शन होने के बाद क्या हुआ कि एक पर्सन जो विनिंग कैंडिडेट था उसका मर्डर हो गया। तो इसमें क्या है कि किसी इलेक्शन होना और कहते हैं कोई पर्सन की डिफीट होना, तो ये क्या है, कोज है पर कोई Motive नहीं दिख रहा है इसमें हमें। तो ये कहते हैं कि दोनों चीज़ें साथ भी चल सकती है, एक दूसरे से अलग अलग भी चल सकती है। अब जैसे कोज का एक एग्जाम्पल है, अभी कहते हैं कोज कैसे रेलेवेंट होता है। एक केस है Indian airlines versus Madurai Chaudhary. इसमें क्या था कि कोलकाता हाई कोर्ट ने क्या बोला कि बोलते एक एयर क्रैश का वो था, आ, उसके ऊपर एक इंक्वायरी बैठी, तो उस इंक्वायरी कमीशन ने जो उसकी कहते हैं रिपोर्ट दी ना, तो ये कहते हैं रेलेवेंट हो रही है, कहते हैं आगे कहते हैं जितनी भी प्रोसीडिंग होगी उसमें कहते हैं कोज को एस्टेब्लिश करने के लिए भी कोज इसका कहते हैं एयर क्रैश का क्या था कि इसकी वजह से हुआ था। फिर उसके बाद है इफेक्ट। इफेक्ट कैसे रेलेवेंट होता है? इफेक्ट जनरली जब भी कोई एक्ट होगी ना तो कुछ ना कुछ इफेक्ट छोड़ेगी। जैसे मैं इस कमरे में आया तो देखा बहुत सारी चीज़ें बिखरी हुई थी, तो यहाँ पे मुझे क्या अंदेशा होगा भी किसी ने मेरे रूम की चलो चेकिंग की है या फिर कहते हैं किसी ने मेरे रूम में कहते हैं चोरी की है। तो ये जो इफेक्ट है ये क्या कहते हैं लाइट थ्रो करता है किस चीज़ पे, कहते हैं नेचर ऑफ एक्ट क्या था, और साथ में क्या कहते हैं हैपनिंग ऑफ एक्ट बताता है ये, मतलब कुछ एक्ट हुई है, अभी रूम में आया हूँ तो कुछ ना कुछ तो हुआ है, मुझे पता चल गया इस चीज़ में, मतलब या किसी का मर्डर हुआ तो उसमें कहते हैं जो खून बिखरा हुआ था तो वो कहते हैं एक्ट का और कहते हैं उसका जो इफेक्ट का रिलेशन बता रहा है, ठीक। और नेचर ऑफ इफेक्ट में कैसे बताएंगे, अब जैसे फॉर एग्जांपल कोई जब सुसाइड करता है पर्सन या फिर कहते हैं मर्डर होगा तो उसके इफेक्ट अलग अलग होंगे। अब दो पर्सन की यहाँ पे लड़ाई होगी तो ए ने उसका बी का मर्डर कर दिया, तो जब उसका मर्डर कर दिया तो उसने देखा भी कहते हैं हम मर गया तो उसको कहते हैं फांसी पे लटका दिया, तो यहाँ बीच में कुछ कुछ चीज़ें बिखरी होगी तो कुछ तो इफेक्ट आएगा ही ना। या उसका कहते हैं जो फिर आ, जो रिपोर्ट आएगी उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट होगी, एक्सपर्ट Evidence होंगे तो उसमें बताएंगे, एक्सपर्ट ओपिनियन होगी, वो बताएगी कहते हैं आ, इसका इफेक्ट अलग है, इस सांस घुटने की वजह से नहीं मरा तो और दूसरी इंजरी से मरा है। या फॉर एग्जांपल जैसे एक पर्सन को कहते हैं पानी, एक पर्सन पानी में डूबा हुआ है, उसको निकाला तो बोलते हैं सुसाइड है, क्या कहते हैं मर्डर है, तो देखा उसके अंदर कहते हैं बॉडी के अंदर पानी नहीं था, ना फेफड़ों में ना पेट में पानी था, पर जब भी कोई आदमी ड्रोन होता है, कोई डूबता है तो उसके अंदर पानी आता है, तो इससे क्या हुआ कि ये मर्डर ही था, इसको मार के यहाँ पे फेंका गया है, तो ये इफेक्ट से पता चलता है हमें।
इसके ऊपर जैसे जो पिछली वीडियो हमने देखी थी आर वर्सेज रिचर्डसन वाला जो केस हमने सेक्शन फाइव वाली वीडियो है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको जरूर देख लेना आप, वैसे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो उसमें क्या था कि एक लड़की थी घर पे अकेली थी, तो पर्स तो एक पर्सन आया, उसने उसको मार दिया। तो उसको मारने के बाद जब वो वहाँ से गया तो वहाँ उसके जूतों के जो इफेक्ट आए थे तो वो क्या थे, उसके कहते जूते जो जूतों के इंप्रेशन आए थे वो कहते इफेक्ट थे। उस आदमी के यहाँ पे स्क्रैचेस लगे हुए थे, तो क्या था वो भी एक एज ए इफेक्ट काम कर रहा है। <clears throat> जैसे फुटप्रिंट हो गया या फिंगरप्रिंट, कोई आया मेरे यहाँ पे तो उसने या चाकू को चाकू से मारा तो चाकू से जो उसके यहाँ पे ब्लड निकला, उसका ब्लड पर्सन के सामने लग, जो मारने वाले के ब्लड लगा तो वो भी कहते हैं इफेक्ट हो गया। या उस जो फिंगरप्रिंट के इंप्रेशन आए उस चाकू के ऊपर, वो भी क्या हो गया, इफेक्ट हो गया। उसके बाद है स्टेट ऑफ थिंग। अब स्टेट ऑफ थिंग क्या होती है कि मतलब जो सेट ऑफ सर्कमस्टांस है जो हमेशा ही होते हैं, तो वो स्टेट ऑफ थिंग की बात हो रही है। फॉर एग्जांपल जो सीपी है, सीपी में हमेशा क्या होता है कि भीड़ रहती है, लगभग बारह एक बजे तक हमेशा भीड़ रहती है उसमें, तो काफ़ी क्राउडेड प्लेस है वो। और वही जो कैथल जैसा शहर है, यहाँ पे क्या कहते हैं नौ बजे सुनसान हो जाता है, तो दस बजे तो पूरा ही सुनसान है ये शहर ये। तो अब ये क्या है कि स्टेट ऑफ थिंग बता रहे हैं यहाँ पे। अब इसको पॉजिटिव भी यूज़ कर सकते हैं, नेगेटिव भी। जैसे एक पार्टी उसको पॉजिटिवली कैसे यूज़ करेगी भी, हाँ कहते हैं रेप हुआ है, या एक पार्टी कहेगी रेप नहीं हुआ। अब जैसे सीपी में कहे कोई लड़की कहे भी कहते हैं मेरे मेरा दस शाम के आठ बजे या दस बजे रेप किया, तो वहाँ पे क्राउडेड प्लेस है, तो वहाँ पे जनरली पब्लिक प्लेस पे हो नहीं सकता। पर यही अगर कैथल जैसा छोटा शहर है तो यहाँ पे कहते हैं क्राउड कम है, तो यहाँ पे कहते हैं हो सकता है। तो ये कहते हैं स्टेट ऑफ थिंग्स बता रही है। फिर उसके बाद आते हैं हम ओकेजन पे। ओकेजन एंड अपॉर्चुनिटी दोनों साथ साथ चलते हैं इकट्ठे। ओकेजन क्या होता है, अवसर, कि किस वजह से हुआ, कि मतलब जो जो facts हैं वो बत, कोई अवसर को बता रहे हैं, कोई ओकेजन को बता रहे हैं, तो सारी चीज़ें रेलेवेंट होगी इस सेक्शन में। अब ओकेजन कैसे, फॉर एग्जांपल कोई शादी थी, आ, आ, कोई जैसे मेला मूवी देखी हमने, मेला मूवी में क्या होता था कि जब भी मेला लगता तो डाकू आ जाते, तो जैसे ही मेला लगता उनको एक ओकेजन मिल जाती लूटपाट करने के लिए और डाकू आ जाते। अच्छा, और जो पिछला जो हमने वही केस जो आर वर्सेस रिचर्डसन, इसमें क्या था, आ, जो घर पे लड़की अकेली थी तो वो क्या था कि ओकेजन बन गई, एक अवसर बन गया कहते हैं किलर के लिए उस लड़की को मारने के लिए। फिर ओकेजन ही है ना राइज मतलब अपॉर्चुनिटी को जन्म देती है, उसी ओकेजन से कहते हैं दूसरा आदमी मौका निकाल लेता है, जो accused है मौका निकाल लेता है। जनरली क्या है कि उस ओकेजन से एक अपॉर्चुनिटी निकाल लेता है accused की क्या करने के लिए, ऑफेंस करने के लिए। अब इसके लिए जैसे इलस्ट्रेशन सी है अपॉर्चुनिटी को अगर हम ढंग से समझे तो अब क्या है कि जो भी कोई आदमी कोई अपॉर्चुनिटी अगर हम देखें उसको कुछ काम करना है तो एक अपॉर्चुनिटी निकालने की कोशिश करेगा वो। वो क्या करेगा उस अपॉर्चुनिटी के लिए बेशक अपना डेली का रूटीन भी है ना उसको चेंज कर दे। जैसे आर वर्सेज रिचर्डसन वाला ही केस था, इसमें क्या था कि वो पर्सन था, <coughs> जिसने जो मर्डरर था वो अपने कोवर्कर्स को बोलता है कि मेरे को अभी बाहर जाना है कुछ काम के लिए, थोड़ी देर में मैं आता हूँ। तो जो वहाँ से निकला उसने अपना रूटीन तोड़ा, रूटीन तोड़ के उसने एक जो ओकेजन थी, घर पे लड़की अकेली थी, वहाँ से अपॉर्चुनिटी लेके उस लड़की को मार दिया। अब इसमें क्या बात होती है, <clears throat> जो जनरली अपॉर्चुनिटी के हम Evidence क्यों देते हैं, अपॉर्चुनिटी का Evidence इसलिए देते हैं क्योंकि कोर्ट एक ये समझ लेती है कि कहीं ना कहीं है ना, जिस आदमी के पास अपॉर्चुनिटी है ना, वही पर्सन क्या कर सकता है, ऑफेंस कर सकता है। अब जब cause and opportunity and occasion जब मिलती हैं, तो अपॉर्चुनिटी एंड ओकेजन मिलती है तो एक last seen theory and alibi को जन्म देती हैं ये। तो लास्ट सीन जो एलाबाई है वो सेक्शन 11 में रेलेवेंट है, और जो कहते हैं लास्ट सीन थ्योरी है 106 में देखेंगे इसके साथ कोई रिलेशन। तो जो एलाबाई होगा कि जिस आदमी के पास अपॉर्चुनिटी नहीं है, जो फॉर एग्जांपल मर्डर दिल्ली में हुआ और पर्सन कहते हैं यहाँ पे है, तो अपॉर्चुनिटी थी नहीं उसको पास कुछ करने की, मर्डर करने की, तो कहते हैं होगा इरेलीवेंट हो जाएगी बात, तो यहाँ पे वो बच जाएगा। पर यही बात कहते हैं last seen theory, for example A and B थे, इकट्ठे जा रहे थे वो, सबने लास्ट टाइम उनको देखा इकट्ठे जाते हुए, तो उससे क्या हो गया कि ओकेजन थी, ए के पास ओकेजन थी, मतलब दोनों साथ साथ इकट्ठे, तो ये क्या हो गया, ओकेजन होगी दोनों के पास टू इकट्ठा रहना। पर अब उससे क्या होगा, एक के पास अपॉर्चुनिटी आ गई, कहते हैं उस ओकेजन से अपॉर्चुनिटी आ गई अकेले होने के कारण, और उसने क्या कहते हैं बी को मार दिया। तो यहाँ पे ए एक्सप्लेन करे कि कहते हैं क्यों मर्डर हुआ, मतलब वो बी कैसे मरा, तुमने मारा, तो मतलब क्या हुआ, बर्डन ऑफ प्रूफ उस पर शिफ्ट हो जाएगा। अब जैसे इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल था आरुषि वाला केस। तो घर पे क्या कहते हैं चार पर्सन थे और घर अंदर से लोग था, सुबह देखा तो कहते हैं दो जिंदा थे, दो मर गए, तो आरुषि और कहते हैं हेमराज। तो यहाँ पे जब घर में कोई आ नहीं सकता, घर अंदर से लोग है ना, कोई निशान अभी कोई आया है या गया है, तो इससे क्या पता चलता है कि कहीं ना कहीं है ना उसके माँ बाप ने ही मारा होगा। तो यहाँ पे जो सीबीआई कोर्ट थी उन्होंने कहते हैं उसके माँ बाप को हेल्ड करा था लाइबल, क्योंकि यहाँ पे उनकी चेन ऑफ सर्कमस्टांस कंप्लीट होगी। तो बोलते तुम एक्सप्लेन करो कि कहते हैं तुम ही घर में लास्ट दो पर्सन थे, तुम ही एक्सप्लेन करो ये क्यों हुआ, अभी कहते हैं मर्डर तो कैसे हुआ। और दूसरा फिर कहते हैं उन्होंने कहते हैं Evidence मिटाए, उनका जो मोटिव था कहते हैं दोनों के बीच में कुछ रिलेशन था, कहते हैं हेमराज और कहते हैं आरुषि के बीच में, तो ये सारी चीज़ें चेन ऑफ सर्कमस्टांस बना के उन्होंने कंप्लीट कर दिया, सीबीआई कोर्ट में दिखा दिया, और कहते हैं सीबीआई कोर्ट ने उनको हेल्ड लाइबल करा। तो मेनली क्या था कि लास्ट सीन थ्योरी की वजह से उनको लाइबल करा था। Thank you, thank you for watching, please do like and subscribe. और जो कहते हैं जो पिछली जो मैंने वीडियो बताई है उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उनको ज़रूर देखना समझने के लिए। Thank you.